बहुत स्वागत है आपका खेल कड़्डा में मैं हूँ आपके साथ सुधी प्राजपूत ICC Monday विश्वकप 2013 काज 28 मैच बांगलादेश और नीधर लेंड के बीच खेला जाएगा लेकिन उसके पहले बता दें कि आज दो मुकाबला था पहले मुकाबले में जिस तरीके से न्यूजिलेंड और आश्चिलिया की टीम भिड़ते हैं इस मैच में काफी लंबे अर्से बाद आज 23-23 की वापसी होती है और वो ट्रेविसेड ऐसा तूफान बन कर आते हैं न्यूजिलेंड के गेदबाजों पर मानो कहर भरपाने के लिए के वाल आये थे चवके छपकों की बरसात होती है जिस तरीके से आश्चिलियाई टीम ने पहले पावर प्ले में आज इक रिकार्ड दोते नाम किया यानि कि जो रिकार्ड था इसके पहले पावर प्ले में बिसुकप में सबसे आधार रनों की तो वो था इसके पहले कैनाडा के खिलाब बिस्टन्डीज की टीम ने बनाए थे 2003 में 119 रन आज इस मैच में उस रिकार्ड की बराबरी करने से माच एक रन से चुक गई आर्टिलियाई टीम जिसको उसको साइद मदाल भी होगा लेकिन आज की जो बैटिंग रही खास करके ट्रेविस हेड और डेविड बर्नर की वाकई में बहुत लाजबाब रही अगर बात की जाए तो इस मैच में दोनों बल्ले बाजों ने पहले पावर प्ले यानि कि पहले 10 उबर में 21 बॉंडरी हमारी यानि कि 10 छकके और 11 चोके आप सोच सकते हैं कि चाहे लौकिर फार्गूशन हो चाहे ट्रेंड बोल्ट हो या मैं ठेंडरी हो बीच में उनको मंचिल सेंटर को लेकर आना पड़ा जो उनके प्रभूग इस्पिनर गेदबाज हैं लेकिन ये तुफान रुपने का नाम ही ने ले रहा था मानुशन में ये लग रहा था है कि ये टीम आज वर्ड कप का सबसे बड़ा रिकार्ड रन बनाएगी और कम से कम पांच रन बनाएगी लेकिन फिर जिस तरीके से जो उनके बल्ले बाज हैं कभी-कभी गेदबाजी भी करते हैं ग्लेन फिलिफ ग्लेन फिलिफ ने अच्छी गेदबाजी की और दस ओबर में 37 रन देकर तीन बिकर चटक है उसके चलते कहीं न कहीं अपने आपको अस्टेलियाई टीम थोड़ा बहुत बैक फुट पर पाई फिलाल आज की बात करें तो दोनों टीमों के बीच या मुकाबला कोलकाता के इडन गाइडन इस्टेडियम में खेला जाएगा टूर्नामेंट में दोनों ही टीमों की आलत बहुत ही खराब है बांगलादेश और नीदरलेंड दोनों ने पाँच-पाँच मैच खेले हैं जिसमें उसे सिर्फ एक मैच में जीत मिली है ऐसे में सेमी फानली के रेस में या दोनों ही टीमों के लिए लगवग बाहर हो चुकी है ऐसे में बंगलादेश और नीदरलेंड की कोशिस होगी कि वा टूर्णा मिट में बची हुए अपने मैचों में दमदार खेल का प्रदसन करते हुए पॉइंट स्टेबल में अपनी इस्थित को मजबूत करनी कोशित करें इडिन गार्डन की पीच को अगर बात करेंगे तो बेहतरीन क्रिकेटिंग पीच है यहाँ पर ऐसा माना जाता है कि नए गेज से सुरुवात में तेज गेद बाजों को मदद मिलती है लेकिन गेद पुरानी होने के साथ ही या बैट पर आसानी से आती है ऐसे में इस पीच पर अगर बल्ले बाजियों ने होसियारी से काम लिया और रुक कर खेलने का प्रयास किया तो खूब चोके और छक्के भी लग सकते हैं वैसे भी इडिन गार्डन के मैदान पर देखा जाए तो कई हाई स्कोरी मुकाबले भी होते हैं ऐसा भी नहीं है कि पीच सिर्फ बल्ले बाजियों के लिए यानि बल्ले बाजियों के फेवर में रहती है इस मैदान पर गेदबाजों के भी खूब मदद मिलती है ऐसे में मुकाबला काफी रोमांचों कोने वाला है उम्मीद भी रहती है कि स्पिच पर अच्छे रन बनेंगे अगर बात की जाए तो सबसे बड़े स्कोर की इस पिच पर तो वंडे पर वो 404 रन है जबकि यहां लोवेश स्कोर जो है वो 400 रनू का है इस मैदान पर 317 के स्कोर को चेर्ज करते हुए बारत ने स्रिलंका को हराया था ऐसे में या साफ है कि पहली पारी में बड़ा स्कोर भी सुरच्छित नहीं माना जाता अगर वहीं बात की जाए तो जिस तरीके से पिचला मैच अपना हार करा रही निदरलेंड जिनको आस्टेलियाई टीम ने रिकॉर्ड रनों से था 309 रनों से पूरी की पूरी टीम 90 रनों पर आल आउट हो गई थी लेकिन इस वर्ड कप में एक चीज अची देखने मिली है कि जिस तरीके से निदरलेंड के बल्ले बाज निदरलेंड के गेद बाज वो अपने आप में इस फूर्ती दिखा रहे हैं बिकर्ट लेनी की चेश्ठा कर रहे हैं वहीं बात करेंगे तो वैन बीक ने चार मैचों में आठ बिकर्ट चटका हैं जबकि डिलीडे ने भी पांच मैचों में अपने नाम नो सफलताएं की हैं और इसके पहले वाले मैच में आप देखेंगे आश्टडिये वाली मैच में जिस तरीके से अच्छी शुरुवात हुई थी बास्टी लीडे की बीच में और बिकर्म धीत के बीच में तो आज काफी उम्मीद होंगी कि बिकर्म जीत से लोगों कोई मैक फोडाट से काली न पारी खेली और इकला होते वो बल्ले बाच थे जुन्होंने सतक लगाया था उस मैच में ऐसे में इस पूरे मैच में आप देखेंगे जैसे लगता है कि शाकी विलहसन के उपर कोई गरासा लग गया हो वो इतनी बेतरीन इस्पिन गेदबाजी करने वाला गेदबाच इतन उनके जो उनका नाम है उससाफ से अभी तक वर्ड़कप में उनके बल्ले से नाहिल के गेज से कोई कारणामा देखने मिला भी नहीं है वहीं अगर बात की जाए तो तंजीम असन लिटिन दास लिटिन दास बढ़िया पार में चल रही समय अगर बात की जाए तो जिस तरी आप ये भी कर सकते हैं कि मैच से इंट्रेस्टिक होगा और मैच में हाई स्कूरिंग मैच होगा फिलाल वर्ड़कप से जोड़ी तमाम अपडेट के लिए आप बने रहे हैं न्यूज वर्ड इंडिया के साथ धन्यवाद